नमस्कार दोस्तों, मैं गौरव एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने हेल्पिंग गौरव यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों एक बार फिर से मैं आप सभी के लिए न्यू वैकेंसी की सूचना लेकर आ गया हूं। हाँ दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं UKSSSC requirement 2020। और दोस्तों पद की संख्या की बात करें तो अच्छा खासा पद यहाँ पे रखा गया है, 1431 पद टोटल यहाँ पे है। और दोस्तों ये रिक्वायरमेंट जो है ये ऑल इंडिया रिक्वायरमेंट है, यानी कि अगर आप किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं, सिर्फ आप भारत में रहते हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं। वहीं दोस्तों आवेदन शुल्क की बात करें तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं डेढ़ सौ रुपये से लेकर जो है तीन सौ रुपये तक रखा गया है, यानी कि आप समझ गए होंगे कि डेढ़ सौ रुपया एस सी, एस टी और दिव्यांग कैटेगरी के जो स्टूडेंट है उनके लिए रखा गया है। साथ ही दोस्तों तीन सौ रुपया जो है वो जनरल के कैटेगरी के जो स्टूडेंट हैं, साथ ही साथ ओबीसी के जो स्टूडेंट हैं उनके लिए रखा गया है। तो चलिए दोस्तों बाकी सारा डिटेल्स क्या है, योग्यता क्या रखी गई है, कब तक हम लोग आवेदन कर सकते हैं, इस सारी जानकारी हम लोग ऑफिशियल नोटिस को ओपन करते हैं और उसके बाद देखते हैं क्या क्या है। उससे पहले दोस्तों मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप पहली बार हेल्पिंग गौरव यूट्यूब चैनल पर विजिट किए हैं तो भी आप हेल्पिंग गौरव यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ ही साथ बगल के बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। तो चलिए दोस्तों बिना समय बर्बाद किए ऑफिशियल नोटिस को ओपन कर लेते हैं। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं मैं आपके सामने ऑफिशियल नोटिस ओपन कर दिया हूँ। दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात है जो मैं सबसे पहले आपको बता देना चाहूँगा कि दोस्तों मैं जो आपको इस वीडियो में जानकारी देने वाला हूँ वो बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही शॉर्ट तरीके से देने वाला हूँ, क्योंकि दोस्तों आप देख सकते हैं मैं आपको यहाँ पे दिखाना हूँ टोटल जो है उनतीस पेज का ये पीडीएफ है। और दोस्तों अगर मैं उनतीस पेज को कवर करूंगा तो आप सोच सकते हैं कि वीडियो कितना ज़्यादा लंबी हो जाएगी। इसलिए दोस्तों जो इंपॉर्टेंट सब जानकारी है वही मैं आपको देने वाला हूँ। अगर आप आवेदन करते हैं तो पूरा जितना भी इसमें उनतीस पेज है उसको आप सारा डिटेल्स एक बार पढ़ लीजिएगा, उसके बाद ही आप लोग आवेदन कीजिएगा। और दोस्तों ये पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगा तो अभी आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ जाइए। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे डाल दिया हूँ। आप जैसे मेरे टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ेंगे आपको ये पीडीएफ दिख जाएगा, आप वहाँ से डाउनलोड करके पढ़ लीजिएगा। या फिर दोस्तों आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे वेबसाइट स्टार्टिंग में ही शो कर रहा है, ऊपर में ही आप इस वेबसाइट पर जाइए, आप वहाँ से भी पीडीएफ डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। जैसा कि दोस्तों आप लोग देख सकते हैं उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग, उत्तराखंड से दोस्तों ये वैकेंसी निकल कर आ रही है, लेकिन ऑल इंडिया रिक्वायरमेंट है, यानी कि किसी भी स्टेट से अगर आप बिलोंग करते हैं तो आवेदन भर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आगे बढ़े तो देख सकते हैं यहाँ पे चयन हेतु विज्ञापन के बारे में कहा गया है कि उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा माध्यमिक शिक्षा विभाग उत्तराखंड गढ़वाल एवं कुमाऊं मंडल में समूह ग के अंतर्गत सहायक अध्यापक एल टी के कुल रिक्त 1431 पदों पर सीधी भर्ती द्वारा चयन हेतु विज्ञापन। आप देख लीजिए यहाँ पे दो चीज़ क्लियर हो गया है। यहाँ पे उत्तराखंड से वैकेंसी आ रही है और क्या आ रही है तो सहायक अध्यापक एल टी के कुल 1431 पद हैं। उसके बाद दोस्तों हम लोग आगे बढ़ेंगे तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं प्रकाशन की तिथि यानी कि विज्ञापन जो प्रकाशित हुआ था वो तेरह दस दो हज़ार बीस था। और दोस्तों ऑनलाइन प्रारंभ जो हो जाएगा आवेदन करने की तिथि जो है स्टार्ट वो उन्नीस दस दो हज़ार बीस है। वहीं दोस्तों अंतिम तिथि की बात करें तो चार बारह दो हज़ार बीस है। तो देख सकते हैं अंतिम तिथि कुछ ज़्यादा ही दे दिया है, लेकिन दोस्तों आवेदन आप लोग को पहले ही कर लेना है। उसके बाद दोस्तों हम लोग परीक्षा के शुल्क की बात करें तो आप देख सकते हैं छः बारह दो हज़ार बीस।
तक आप लोग को जमा कर देना है। और वहीं दोस्तों लिखित परीक्षा की बात करें तो संभावित तिथि यहाँ पे अप्रैल 2021 यहाँ पे मेंशन किया गया है। और एक चीज़ मैं यहाँ पे पहले ही आपको बता देना चाहूँगा कि लिखित परीक्षा जो यहाँ पे होगी ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन दोनों में से कुछ भी हो सकता है। मैं सारा पीडीएफ जो है पहले ही रीड कर लिया हूँ, तो दोनों में किसी में हो सकता है। उसके बाद दोस्तों हम लोग आगे बढ़ेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे वही सारा चीज़ मेंशन किया गया है कि सहायक अध्यापक एलटी के लिए चौदह सौ इकतीस पद पर जो है सीधी भर्ती निकाली जा रही है। ऑनलाइन आप लोग को आवेदन जो है आमंत्रित किया गया है। इच्छुक अभ्यर्थी आयोग की वेबसाइट दिनांक चार बारह दो हज़ार बीस तक आवेदन कर ले, यानी कि अंतिम तिथि के पहले आप लोग आवेदन कर ले। उसके बाद दोस्तों हम लोग आगे बढ़ेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे और भी बहुत सारी जानकारी दी गई है जिसको आप लोगों को खुद से पढ़ना है। अगर आपको कुछ भी दिक्कत होता है तो आप टोल फ्री नंबर यहाँ पे देख सकते हैं, दो नंबर दिया गया उस नंबर पे आप लोग कॉल कर सकते हैं और संपर्क भी कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों हम लोग आगे बढ़े तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे लिखा गया है, अभ्यर्थी आवेदन पत्र भरने से पूर्व विज्ञप्ति के अंत में दिए गए निर्देशों को भली भांति अवश्य पढ़े, यानी कि पीछे जो दिया गया है वो पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है। उसके बाद दोस्तों हम लोग आगे बढ़ेंगे तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे सारा वैकेंसी का जो है डिटेल्स दिया गया और दोस्तों चौदह पेज तक तो सिर्फ यही डिटेल्स ही दिया गया है। ठीक है, आप देख सकते हैं पद कोड यहाँ पे दो रखा गया है। उसके बाद दोस्तों पद कोड यहाँ पे देख सकते हैं ये रखा गया है। पदनाम की बात करें तो आप देख सकते हैं सहायक अध्यापक हिंदी। उसका दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे श्रेणीवार दिया गया है रिक्त पद। ठीक है, आप देख लीजिए सारा चीज़ यहाँ पे दिया गया है कि आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है जनरल के लिए कितना सीट है, ठीक है, अनुसूचित जाति के लिए कितना, अनुसूचित जनजाति के लिए कितना है, अत्यंत पिछड़ा के लिए कितना है, सारा डिटेल्स यहाँ पे जो है दे दिया गया है। क्षैतिज आरक्षण की बात करें या फिर जो भी आरक्षण है सारा नियम के अनुसार यहाँ पे दे दिया गया है। यहाँ तक कि दोस्तों आप बोल सकते हैं दिव्यांग के लिए भी यहाँ पे मेंशन कर दिया है। और इसी तरह दोस्तों आप आगे बढ़ते रहिएगा तो चौदह पेज तक आप देख सकते हैं इसी तरह से सारा डिटेल्स आपको दिखते रहेगा। तो चलिए दोस्तों हम लोग बिना समय बर्बाद किए जो है चौदह नंबर पेज पर चलते हैं। जैसा कि दोस्तों आप लोग देख सकते हैं पेज नंबर चौदह पे हम लोग आ गए हैं। अब हम लोग पेज नंबर पंद्रह पे आ गए हैं और देख सकते हैं दोस्तों पेज नंबर पंद्रह तक यही सारा डिटेल्स डाला गया है। आप देख सकते हैं सहायक अध्यापक गृह विज्ञान जो भी है गणित है सारा डिटेल्स यहाँ पे डाला गया है। किस आप बोल सकते हैं कास्ट के लिए कितना सीट है वो भी यहाँ पे मेंशन कर दिया गया है। उसके बाद दोस्तों आगे बढ़ेगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पे भी कुछ डिटेल्स है जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स है, इसको आप पूरा पढ़ लीजिएगा। ये इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बता देना चाहूँगा कि महिला शाखा के अंतर्गत सहायक अध्यापक के पद महिला अभ्यर्थी से भरे जाएंगे, कहने का मतलब है केवल महिला। और यहाँ पे आप देख सकते हैं समान शाखा के पद महिला व पुरुष दोनों अभ्यर्थियों द्वारा भरे जाएंगे। ये इंपॉर्टेंट चीज़ था, बाकी आप इसको जो है पूरा डिटेल्स में देख लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों हम लोग आगे बढ़े तो देख सकते हैं यहाँ पे वेतनमान यानी कि सैलरी आप लोग को क्या मिलने वाली है। तो आप देख सकते हैं सैलरी बहुत ही अच्छा खासा है, लेवल फोर से आप लोग को मिलने वाला है। देख सकते हैं चौवालीस हज़ार नौ सौ से लेकर जो है एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ तक आप लोग को जो है सैलरी मिल सकती है। वहीं दोस्तों पद का स्वरूप की बात करें अराजपत्रित अस्थायी और देख सकते हैं साथ ही दोस्तों जो है पेंशन युक्त है, यानी कि आप समझ सकते हैं कि कितना अच्छा जो है यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई है। उसके बाद दोस्तों हम लोग आगे बढ़े तो देख सकते हैं यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप बोल सकते हैं कि शैक्षणिक योग्यता क्या रखी गई है। तो आप देख सकते हैं पद नाम यहाँ पे जो भी रहा सबसे स्टार्टिंग वाला आप मिलाते जाइएगा और इसके हिसाब से क्या रखा गया। उसी तरह दोस्तों फिर से ये स्टार्ट हो जाएगा। आप देख सकते हैं कोड नंबर यहाँ पे रखा गया और जो भी है गणित के लिए क्या क्या जरूरी है। इसी तरह दोस्तों आप पूरा जो है डिटेल्स में देख लीजिएगा। यहाँ पे फिर से आपको जो है अच्छा खासा आप बोल सकते हैं कि पेज आपको जो है यहाँ पे आगे बढ़ाना पड़ेगा।
उसके बाद दोस्तों आप लोगों को सीधा क्या करना है, करते जाना है। उसका दोस्तों आप लोगों को पेज नंबर बीस पर जाना होगा, तभी जो आपको वहाँ पे कुछ जानकारी इंपॉर्टेंट सब है जो मिलने वाली है। बाकी तो दोस्तों आप देख सकते हैं अगर आप बढ़िया गृह विज्ञान के लिए तो क्या क्या यहाँ पे योग्यता रखी गई है वो सारा आपको डिटेल्स में देख लेना है कि आप देख सकते हैं गृह कला एवं गृह विज्ञान से जो है स्नातक की उपाधि होनी चाहिए, साथ या दोस्तों बीएड होनी चाहिए, साथ या दोस्तों अथवा में यहाँ पे लिखा गया ये दोनों में भी कोई है तो काम चल जाएगा। उसी तरह दोस्तों आप लोगों को सारा देख लेना है। और उसके बाद दोस्तों स्क्रॉल करते हुए आप नीचे आइएगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको जो जानकारी दी गई है वहाँ पे कास्ट वाइज टोटल सीट यहाँ पे मेंशन, ऊपर में जो किया गया था वो पद के लिए किया गया था, एक एक पद के लिए बताया गया था। अब यहाँ पे टोटल यहाँ पे बता दिया गया है, आप देख सकते हैं सामान के लिए कितना रखा गया है महिला के लिए। उसी तरह दोस्तों जो भी आरक्षण का रूल के हिसाब से यहाँ पे मेंशन कर दिया है। उसके बाद दोस्तों आप लोग आगे बढ़िएगा तो देख सकते हैं यहाँ पे जो है बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ कहा गया है कि आप देख सकते हैं विभागीय लिखित दस प्रतिशत सीधी भर्ती परीक्षा हेतु क्या यहाँ पे रखा गया, इंपॉर्टेंट से भी इसको पढ़ लीजिएगा। स्नातक की उपाधि प्राप्त होनी चाहिए, साथ ही दोस्तों जो भी है उसको आप लोग को देख लेना है। उसका दोस्तों आप देख सकते हैं लिखित परीक्षा की बात करें तो एक सौ अंक का जो है वस्तुनिष्ठ प्रश्न आप लोग को मिलेगा, दो घंटे का समय दिया जाएगा, इसको आप लोग को देख लेना है। उसका दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे कहा गया अधिमान में लिखित परीक्षा में समान अंक प्राप्त करने पर आयु में ज्येष्ठ अभ्यर्थी को चयन सूची में ऊपर रखा जाएगा। कहने का मतलब दोस्तों ये है कि अगर दो अभ्यर्थी का नंबर सेम मैच कर जाता है तो आपसे जो बड़ा होगा उसी को जो है सबसे पहले वहाँ पे इंपॉर्टेंस दिया जाएगा। उसका दोस्तों आप आगे बढ़ेगा तो देख सकते हैं लिखित प्रतियोगिता परीक्षा यहाँ पे जो भी इंपॉर्टेंट सब चीज़ है इसको देख लेना है। आप देख सकते हैं यहाँ पे कहा गया कि लिखित परीक्षा हिंदी एवं अंग्रेजी दोनों भाषाओं में आयोजित की जाएगी तथा लिखित परीक्षा दोनों मंडलों में एक ही तिथि व समय को आयोजित की जाएगी। ये चीज़ देख लीजिए कि कहने का मतलब पेपर जो आपका होगा वो हिंदी इंग्लिश दोनों में होगा और दोनों की तिथि जो है एक ही समय होगा, एक ही डेट होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो भी इंपॉर्टेंट सब चीज़ है उसको आप लोग को देख लेना है ध्यान से, उसके बाद ही आप लोग को आवेदन करना है। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ है आयु सीमा। तो आयु सीमा की आप देख सकते हैं आयु की गणना जो है आप देख सकते हैं तिथि जो है एक जुलाई दो हज़ार बीस है, यहाँ से जो है काउंट किया जाएगा। अभ्यर्थी की आयु एक जुलाई दो हज़ार बीस को न्यूनतम इक्कीस वर्ष तो होना ही चाहिए। अगर इक्कीस वर्ष से कम है तो आप आवेदन नहीं कर सकते हैं और अधिक से अधिक आप देख सकते हैं बयालीस वर्ष यहाँ पे रखी गई है। उसके बाद दोस्तों आगे बढ़िएगा तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे जो है और भी बहुत कुछ इंपॉर्टेंट सब चीज़ कहा गया है। उसका दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे कहा गया है सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि अनापत्ति प्रमाण पत्र। आप देख सकते हैं जो अभ्यर्थी आवेदन करने की तिथि को सरकारी अर्ध सरकारी सेवा में हो उन्हें विभागीय अनापत्ति प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना होगा। कहने का मतलब अगर आप पहले से किसी सरकारी विभाग में काम कर रहे हैं तो आपको वहां से अनापत्ति प्रमाण पत्र बना के देना ही होगा। उसका दोस्तों राष्ट्रीयता की बात करते हैं तो आप देख सकते हैं सेवा में किसी पद पर सीधी भर्ती के लिए आवश्यक है कि अभ्यर्थी आप देख सकते हैं भारत का नागरिक हो। साथ ही दोस्तों आप देख सकते हैं उन्नीस सौ बासठ ईस्वी से पहले जो है जो भारत में आके बसे हुए हैं, यहाँ पे बहुत सारा चीज़ मेंशन किया गया है, वो लोग भी आवेदन कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों हम लोग आगे बढ़े तो देख सकते हैं यहाँ पे चरित्र इंपॉर्टेंट चीज़ है, चरित्र प्रमाण पत्र आप लोग को जो भी देख सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं वैवाहिक परिस्थिति की बात करें तो यहाँ पे शॉर्ट में मैं आप लोग को बता रहा हूँ कि अगर कोई ऐसा पुरुष है जो दो शादी किया है और दोनों वाइफ के साथ रह रहा है तो वो आवेदन नहीं कर सकते हैं, ठीक है। उसी तरह दोस्तों अगर कोई महिला है जो दो पुरुष से शादी कर ली है तो ऐसे स्थिति में वो भी आवेदन नहीं कर सकती है। बाकी आप डिटेल्स में से जो है पढ़ लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है कहा गया है शारीरिक स्वास्थ्यता, तो जो भी है इसको भी आपको जो है देख लेना है। उसके बाद दोस्तों आरक्षण की बात करें तो आप देख सकते हैं दोनों आरक्षण जो होता है क्षैतिज आरक्षण होता है या ऊर्ध्वाधर आरक्षण होता है, दोनों आरक्षण का यहाँ पे पालन किया जाएगा। उसके बाद दोस्तों हम लोग आगे बढ़ेंगे तो देख सकते हैं भूतपूर्व अगर आप सैनिक है तो जो भी छूट मिलता है आप लोग को वो भी छूट बिल्कुल मिलेगा। साथ ही दोस्तों अगर आप स्वतंत्रता सेनानी के अगर पोता पोती हैं तो आपको जो भी दो परसेंट का छूट मिलता है आपके लिए सीट भी बुक रहेगा और बाकी आप देख सकते हैं जो आपको छूट मिलता है वो मिलेगा ही। उसके बाद दोस्तों हम लोग आगे बढ़े तो देख सकते हैं ऑनलाइन आवेदन किए जाने हेतु प्रक्रिया, तो आपको सिंपल सा जो इस वेबसाइट पर जाना है और इस वेबसाइट पर जाने पर ऑनलाइन आवेदन आप लोग को करना है। आवेदन का कोई अन्य साधन मोड स्वीकार नहीं किया जाएगा। कहने का मतलब है दूसरे तरीके से अगर आप आवेदन करते हैं तो वो स्वीकार बिल्कुल भी नहीं होगा। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे और भी बहुत सारी जानकारी दी गई है कि फोटो का साइज आप लोग का क्या होना चाहिए, अधिकतम पचास के बी का। आप देख सकते हैं यहाँ पे उसी तरह हस्ताक्षर आप बोल सकते हैं, अंगूठे का निशान देख सकते हैं, बाएं अंगूठे का निशान आप लोग को देना है। ये चीज़ आप लोग बहुत ही ध्यान से देख लीजिएगा। अगर आप बाएं अंगूठे के बदले दाएं अंगूठे का निशान दीजिएगा तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगी। अधिकतम यहाँ पे जो है पचास के बी का आप लोग को अपलोड करना है। उसका दोस्तों हम लोग आगे बढ़े तो देख सकते हैं और भी इंपॉर्टेंट चीज़ लिखी गई है। उसका दोस्तों शुल्क की हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पे यही दोस्तों कहा गया कि शुल्क जो है आप लोग को जो है सही समय पर कर लेना है, बाद में आप लोग कुछ भी नहीं कर सकते हैं। और उसके बाद दोस्तों आगे बढ़े तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सामान्य के लिए जो है तीन सौ रुपया रखा गया है, जो आप देख सकते हैं अनारक्षित यानी कि समान वर्ग के हैं, ठीक है। उसी तरह दोस्तों जो भी यहाँ पे शुल्क रखा गया वो उत्तराखंड वाले के लिए, यानी अनुसूचित जाति से अगर आप बिलोंग करते हैं तो डेढ़ सौ रुपया लगेगा। अगर आप जो है अनुसूचित जाति और उत्तराखंड से बिलोंग नहीं करते हैं, किसी और जगह से बिलोंग करते हैं तो आपको भी तीन सौ रुपया लग जाएगा। वहीं दोस्तों देख सकते हैं उत्तराखंड के अनुसूचित जनजाति के लिए भी डेढ़ सौ रुपया गया है। उसी तरह दोस्तों अगर आप उत्तराखंड से बिलोंग करते हैं और दिव्यांग हैं या फिर आर्थिक रूप से कमजोर हैं तो आपको डेढ़ सौ रुपया देना है। बाकी अगर कोई अदर स्टेट वाले इस फॉर्म को भरते हैं तो सभी को जो है तीन सौ रुपया देना है। उसका दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं लिखा गया है निर्धारित तिथि तक शुल्क आयोग के खाते में प्राप्त होने पर ही आवेदन पत्र पूर्ण भरा हुआ माना जाएगा, अन्यथा नहीं माना जाएगा। उसका दोस्तों आगे बढ़ेगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आवेदन पत्र भरने से पूर्व निम्न महत्वपूर्ण निर्देश व शर्त को जो आप लोग को पढ़ लेना है, उसके बाद ही आप लोग को आवेदन करना है। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं पेज नंबर छब्बीस पर हम लोग आ गए हैं। उसके बाद दोस्तों हम लोग आगे बढ़ेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट सब चीज जो भी लाइन लिखा गया है उसको आप लोग को ध्यान से पढ़ लेना है। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं आगे बढ़ते जाइएगा। उसका दोस्तों ज़्यादा कुछ आपको यहाँ पे नजर नहीं आने वाली है। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो भी चीज़ है वेबसाइट यहाँ पे दे दिया गया है। उसका दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है कॉर्ड में यहाँ पे सूचित किया गया है कि महिला अभ्यर्थी को डब्ल्यू ओ, उसी तरह दोस्तों स्वतंत्रता सेनानी के अगर पोता पोती हैं तो डी एफ एफ, इसी तरह दोस्तों दिव्यांग के लिए पी एच यहाँ पे जो है लिखा गया है। उसका दोस्तों आप पेज नंबर उनतीस पर आइएगा, यहाँ पे सिग्नेचर आपको सिर्फ सचिव का मिलेगा। तो दोस्तों आशा करते हैं कि इस वीडियो के माध्यम से आपको सारी जानकारी मिल गई। और दोस्तों अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो एक बार पूरा डिटेल्स में इस पीडीएफ को पढ़ लीजिएगा।
उसके बाद ही आप लोग आवेदन कीजिएगा। पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर से आपसे अगली वीडियो में। और जाते जाते एक बार फिर से मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप पहली बार हेल्पिंग गौरव यूट्यूब चैनल पर विजिट किए हैं तो भी आप हेल्पिंग गौरव यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ ही साथ बगल के बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले, क्योंकि दोस्तों इस चैनल पर आपको हर वैकेंसी की जानकारी मिलती है, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट की हो या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट की। यहाँ तक कि दोस्तों अगर कोई प्राइवेट कंपनी भी वैकेंसी निकालती है तो उसे भी मैं कवर करता हूँ। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर से आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर। जय हिंद, वंदे मातरम।